हेलो बच्चों, स्टार्ट करते हैं exercise 2.6 question number 7 and this is the last question of this exercise as well as chapter. Exercise और चैप्टर दोनों का ही लास्ट क्वेश्चन है, तो अच्छे से करेंगे और थोड़ा सा इंपॉर्टेंट भी है। लिखा है, थोड़ा सा ऊपर से कटा हुआ है तो मैं पढ़ूंगा, आप अपनी बुक से मैच करना। The denominator of a rational number is greater than its numerator by 8। भाई रेशनल नंबर जैसे ही कहीं भी आप रेशनल नंबर पढ़ो आपके माइंड में पी अपॉन क्यू आ जाना चाहिए, क्योंकि रेशनल नंबर इसी फॉर्म में होता है। और ऊपर वाले को न्यूमरेटर कहते हैं, नीचे वाले को डेनोमिनेटर। आपने अपनी जूनियर क्लासेस में पढ़ा होगा। क्वेश्चन में बोला है the denominator of rational number is greater than numerator by 8। बोला गया है जो हमारा डेनोमिनेटर है ना, क्यू, ये न्यूमरेटर से 8 बड़ा है। तो अगर हमारा न्यूमरेटर x है तो डेनोमिनेटर x प्लस 8 होगा। तो इस चीज को लिखते हैं, देखिए the denominator of a rational number is greater than its numerator by 8। तो let the numerator of rational number be x। हमने क्या मान लिया, हमने कहा जो हमारा न्यूमरेटर है वो x है। Therefore the denominator of rational number be x plus 8 हो जाएगा। क्यों? क्योंकि क्वेश्चन में बोला है जो हमारा नंबर है डेनोमिनेटर है वो न्यूमरेटर से 8 ज्यादा है, तो अगर न्यूमरेटर x तो ये x प्लस 8 हो गया। अब आगे पढ़ते हैं, if the numerator is increase by 17, अगर हम न्यूमरेटर को 17 से बढ़ाएं, मतलब 17 प्लस करें, तो अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन अगर हमारा न्यूमरेटर क्या है x और डेनोमिनेटर क्या है x प्लस 8, क्वेश्चन में बोला है अगर आप अपने न्यूमरेटर को 17 बढ़ाएं, प्लस 17 कर दीजिए, and the denominator is decreased by 1, और अगर डेनोमिनेटर को 1 से घटाएं तो माइनस 1 कर दिया, then the number obtained is 3/2। तो जो ये नंबर आएगा हमारा ये 3/2 होगा। इक्वेशन सेटअप हो गई है। Find the rational number, rational number निकाल दो। रेशनल नंबर क्या था हमारा, x upon x plus 8, क्योंकि ये न्यूमरेटर डिनोमिनेटर था। चलिए इक्वेशन सोल्व करते हैं। जैसी ऐसी इक्वेशन आए, फ्रैक्शन हो दोनों तरफ, कर दो क्रॉस मल्टीप्लाई, क्योंकि 2 डिवाइड में ऊपर मल्टीप्लाई में, ये फ्रैक्शन यहाँ पे डिवाइड में ऊपर मल्टीप्लाई में, तो 2 की मल्टीप्लाई x प्लस 17 भैया के साथ और 3 की मल्टीप्लाई x प्लस, अब देखिए 8 में से अगर 1 माइनस करेंगे तो क्या होगा, 7। तो मैं यहां डायरेक्टली प्लस 7 लिख रहा हूं, एक स्टेप मैंने बचा दिया है क्योंकि 8 से माइनस 1 करोगे तो 7 होगा। चलिए मल्टीप्लाई करें, 2 इंटू एक्स टू एक्स और 2 इंटू 17 34, Three into x three x, three into seven twenty one. Next step वही अपना लाइक टर्म्स एक साथ लिखिए। थ्री एक्स किस चीज में है, प्लस, यहां पर आकर माइनस, ये भैया भी हमारे थर्टी फोर प्लस में, यहां पर आकर माइनस, तो two x minus three x is equal to, ये प्लस ट्वेंटी वन है, ये प्लस थर्टी फोर, यहां पर आके हो जाएगा माइनस थर्टी फोर। चलिए सोल्व करते हैं भाई, ये प्लस है ये माइनस, प्लस माइनस माइनस, तो थ्री में से अगर टू गए तो हमारा थ्री एक्स में से टू एक्स गया, बस एक्स बचेगा, लेकिन अपना साइन लगा दो बड़े वाले का, बड़ा क्या है थ्री, थ्री के सामने माइनस तो लगा दिया minus is equal to, plus minus यहां पे भी माइनस होगा, थर्टी फोर से ट्वेंटी वन माइनस कर दो तो फोर में से वन गया थ्री, और यहां पे थ्री से टू गया वन, थर्टीन बचा हमारा, लेकिन साइन बढ़ेगा, बड़ा क्या है थर्टी फोर, माइनस का साइन लगाओ, माइनस से माइनस कटा, x is equal to thirteen आ गया। पर शायद हमें x is equal to thirteen नहीं निकालना था, हमें निकालना था find the rational number. The rational number is, भाई क्या था रेशनल नंबर, हमारा न्यूमरेटर x था और डेनोमिनेटर x plus eight था, x की वैल्यू पुट कर दो, x आया हमारा थर्टीन और नीचे thirteen plus eight is equal to thirteen upon twenty one and that's the required rational number. और यहां पर इस क्वेश्चन के साथ हमारा चैप्टर और एक्सरसाइज दोनों खत्म हो चुकी हैं। अब आपका काम बनता है ऑनेस्टली आप भी जिस तरह मैंने प्यार से पढ़ाया है आप भी प्यार से सारी एक्सरसाइज को कॉपी में नोट डाउन करें और इसके एग्जाम्पल ट्राई करें, और जिस भी एग्जाम्पल में आपको दिक्कत होती है कमेंट करें, मैं उस एग्जाम्पल की वीडियो बना के अपलोड कर दूंगा। Thank you very much.